देखिए, Saxophone सीखने के लिए आपको थोड़े दिन यहाँ से एयर ब्लो करने की प्रैक्टिस करनी है। सबसे पहले तो इसकी आवाज़ ही हमें बनानी है। तो ये थोड़ा सा ब्लो करने में ये थोड़े दिन ये आपका यहाँ से फेस जो है वो जल्दी से थक जाएगा। तो इसकी प्रैक्टिस करते करते धीरे धीरे आपको आवाज़ बनानी आएगी। देखिए किस तरह से है। तो लंबा बजाने की प्रैक्टिस करनी है और साउंड को बिल्कुल स्ट्रेट बनाने की कोशिश करनी है। इसके लिए थोड़े दिन आपको लगेंगे और धीरे धीरे आप खुद ही इसकी जो ये रीड की सेटिंग है आप खुद कर पाएंगे धीरे धीरे। तो देखिए, उसके बाद इसमें क्या है कि बहुत सारी कीज़ हैं, तो जल्दी से तो आप ये बहुत जल्दी आप इसको समझ नहीं पाएंगे। इसको सीखते सीखते ही आप सब कीज़ के बारे में धीरे धीरे आपको पता चलेगा कि इन सब का क्या फंक्शन है। इन सब के पीछे कोई ना कोई इसकी साउंड का ही फंक्शन है, सुर चेंज होते हैं जैसे जैसे, ठीक है। तो कीज़ के हिसाब से अलग अलग स्केल बनते हैं। जैसे नोट्स के हिसाब से सी स्केल है, फिर डी है, ई है, एफ है, इस तरह से अलग अलग स्केल है। तो मैं अभी आपको वही स्केल बताऊंगा जो Saxophone के लिए इजी है। आमतौर पर सी स्केल सबसे पहले सीखते हैं, लेकिन सी स्केल में जो फिर अपर ऑक्टेव के नोट्स हैं वो आप जल्दी से बजा नहीं पाओगे। तो सबसे अच्छा यही है कि हम जी स्केल पे प्रैक्टिस करें इसमें। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि ये देखिए, मैंने ये सबसे पहले ये जो वाइट वाली कीज़ हैं ये मैं 3 प्रेस कर रहा हूँ। तो यहाँ से जो साउंड बनेगी उसको हम सा बोलेंगे। सा रे गा मा पा धा नी सा, सा नी धा पा मा गा रे सा। तो इसके पीछे एक यहाँ पे अलग से ऑक्टेव की लगी हुई है जिसको हम प्रेस करते हैं तो हमारा ऑक्टेव चेंज हो जाता है इसमें। तो अभी देखिए मैं आपको बताऊंगा कि सा रे गा मा पा धा नी सा इसमें कैसे बजाएंगे।
सारे गा मा बजाने के बाद जब हम पा बजाएंगे तो पीछे से ये जो हमारा थंब है इससे हम इस ऑक्टेव की को प्रेस कर लेंगे, तब पा की ट्यून बनेगी। इसमें पा बजेगा, ये पूरी कीज़ मैंने प्रेस की हुई है। उसके बाद इस फिंगर से धा, और फिर ये सेंटर वाली फिंगर सिर्फ दबी रह जाएगी यहाँ से, नी, और फिर सा। तो देखिए एक बार, तो देखिए सा रे गा मा पा धा नी सा, लास्ट का सा जब तो ये हाथ छोड़ देंगे, ये तीन हमारी कीज इस हाथ से प्रेस रहेंगे। और फिंगर देखिए मैं किस तरह से कौन कौन सी फिंगर यूज़ कर रहा हूँ। ये तीन फिंगर यहाँ पे और ये तीन फिंगर यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको सारे गा मा पा धा नी सा की प्रैक्टिस करनी है। जब पा आएगा तो पीछे से ये हम यहाँ से ये वाली की अपने थंब से प्रेस कर देंगे। ठीक है, अभी देखिए मैं फिर से बजाऊंगा एक बारी। जब माँ बजाना है तो ये वाली फिंगर हम ऊपर कर लेंगे, ये बीच का एक सिंगल नोट ही प्रेस है, इसका ध्यान रखना है। और जब मैं नी बजाऊंगा तो ये बीच वाली एक की मैंने प्रेस की हुई है और ये वाली फिंगर ऊपर कर लूँगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। देखिए, और सारे गा मा पा धा नी सा बजाने के बाद उसी तरह से सा सा रे रे गा गा मा मा दो दो बार यहाँ पे ब्लो करेंगे तो डबल डबल नोट बनेगा। देखिए, तो इस तरीके से आप ये थोड़े दिन इसकी प्रैक्टिस कीजिए, फिर धीरे धीरे आपको बताएंगे कि आगे जो इसकी और एक्सरसाइज है वो करनी है। इस तरीके से आपका एक स्केल पूरा आपका इसमें तीनों ऑक्टेव यूज़ हो रहे हैं और आपको पूरी जैसे रेंज मिलनी चाहिए कि अपर ऑक्टेव के 4 नोट्स आप बजा लेंगे और लोअर ऑक्टेव के भी आप 4 नोट्स बजा लेंगे। तो उसमें फिर कोई भी गाना, कोई भी ट्यून आप बजाते चले जाएंगे, कोई भी राग। तो जब आपका एक स्केल समझ में आपको आ जाएगा कुछ दिन, तो आप सी स्केल भी बजाएं, डी भी बजाएं, धीरे धीरे आपको सब समझ में आएगा। तो इस तरीके से आप इसकी शुरुआत कर सकते हैं।